नमस्कार दोस्तों दोस्तों इस video में आप YT Studio के बारे में जानोगे कि YT Studio kya hai, इसे आप कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके क्या फ़ायदे हैं। इसके बारे में दोस्तों आपको इस video में सारी जानकारी मिल जाएगी। अगर आप इसके बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ध्यान से देखें। दोस्तों ये YT Studio app है, ये YouTube का ही एक दूसरा ऐप है जो YouTube ने यूट्यूबरों के लिए बनाया है। यह ऐप दोस्तों यूट्यूबर के लिए एक powerful tool है। दोस्तों इस ऐप के माध्यम से एक यूट्यूबर अपने YouTube channel की सारी डिटेल चेक कर सकता है, सारा analytics चेक कर सकता है कि उसकी वीडियो कैसे रैंक कर रही है, उसका चैनल कैसे रैंक कर रहा है। अगर दोस्तों आपने भी एक नया नया YouTube channel बनाया है तो दोस्तों जो YouTube channel बनाते हैं वो सामान्य चैनल होता है एक, ठीक है। उसको प्रोफेशनल चैनल बनाने के लिए उसमें काफ़ी सारी सेटिंग करनी पड़ती है जो इसी ऐप के माध्यम से होती है, ठीक है। अगर ये आपने डाउनलोड नहीं किया और इसमें आपने चैनल लॉगिन नहीं किया ना, तो वो ज़रूरी सेटिंग आप नहीं कर सकते हैं, ठीक है। इसको डाउनलोड करना ज़रूरी होता है। तो अगर आपने अभी तक ये डाउनलोड नहीं किया है तो आप प्ले स्टोर से इसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों आपने जो YouTube channel पे ज़रूरी सेटिंग होती है, अगर वो आपने अभी तक नहीं की है अपने YouTube channel पे, तो आप इस वीडियो के बाद में दोस्तों इस वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। ये पहले से ही मैंने एक वीडियो बनाई हुई है, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अगर देखना चाहे तो इसके बाद में देख सकते हैं। अब दोस्तों मैं इसको ओपन करके इसके बारे में आपको जानकारी दे देता हूँ कि इसका क्या काम है, ठीक है, इसमें कहाँ पे आप क्या चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों आप जब इसको ओपन करोगे तो कुछ इस प्रकार से आ जाएगा, ठीक है। आपकी ईमेल और आपका चैनल यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएगा। अगर यह ऐप कोई आपसे परमिशन मांगे तो उसको अलाउ कर देना है। और इसके बाद में दोस्तों आप इसको टच करोगे तो अपने आप यहाँ पे आपका चैनल लॉगिन हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद में आपने यहाँ पे गेट स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों अगर आपका बिल्कुल नया चैनल है, आपने अभी तक कोई वीडियो पोस्ट नहीं किया है, तो कुछ इस प्रकार से ये खाली खाली नज़र आएगा, ठीक है। और दोस्तों आपने अगर वीडियो पोस्ट कर है तो कुछ इस प्रकार से यहाँ पे दिखाई देगा, ठीक है। पहले आपको यहाँ पे अपना चैनल का नाम और लोगो दिखाई देगा और आपके जो टोटल सब्सक्राइब है वो दिखाई देगा यहाँ पे। और यहाँ पे आप अपने चैनल के व्यू देख सकते हैं लास्ट के अट्ठाईस दिन के। और यहाँ पे आप अपने चैनल का वॉचिंग टाइम देख सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों जो आप ये ठीक का निशान देख रहे हैं, इसका मतलब है दोस्तों कि इस चैनल के व्यू वो ठीक ठाक आ रहे हैं, ठीक है, ना ही ज़्यादा आ रहे हैं और ना ही कम आ रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे वॉचिंग टाइम वाले ऑप्शन के पास में आप देख सकते हैं तीर का निशान जो नीचे की तरफ है, इसका मतलब है कि इसका जो वॉचिंग टाइम है वो ठीक नहीं आ रहा है, ठीक है। तो ये बताता है दोस्तों कि वॉचिंग टाइम बढ़ाने के लिए आपको अपने वीडियो में सुधार करना ज़रूरी है, ठीक है। अगर इस तरह से तीर ऊपर की ओर हो गए तो इसका मतलब है कि आपका चैनल वो बिल्कुल बढ़िया चल रहा है, ठीक है। अब इसके नीचे देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर आपकी तीन वीडियो दिखाई देगी। जो आपने तीन नई वीडियो अपलोड की है YouTube पे और पब्लिक कर रखी है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पर आपके वीडियो के व्यू दिखाई देंगे और यहाँ पे लाइक और यहाँ पर कमेंट, ठीक है। और इस निशान पे अगर आप क्लिक करोगे इस तरह से इन तीर के निशान को आप देख के समझ सकते हैं कि आपकी वीडियो कैसी चल रही है यूट्यूब पे। ये तीनों तीर ऊपर की तरफ है तो इसका मतलब ये वीडियो अच्छी चल रही है, ठीक है। अगर ये नीचे की तरफ हो गए तीर तो इसका मतलब आपकी वीडियो बिल्कुल ख़राब चल रही है, उसमें आपने चेंजिंग करनी पड़ेगी, जैसे टाइटल बदल सकते हैं, टैग लगा सकते हैं, अच्छा थंबनेल लगा सकते हैं, ठीक है। और अगली बार अच्छी वीडियो बना के पोस्ट कर सकते हैं इस तरह से। यहाँ पर व्यू है और यहाँ पे दिखाता है दोस्तों कि आपकी जो वीडियो यूट्यूब भेजता है लोगों के पास में तो कितने प्रतिशत लोग उस पर क्लिक कर रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे एवरेज व्यू दिखाता है, ठीक है। और इसी तरह से दोस्तों आप यहाँ पे तीनों वीडियो चेक कर सकते हैं कौन सी कैसी चल रही है, ठीक है। और इसके नीचे दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कमेंट, आपकी वीडियो पे जो कमेंट किए होंगे लोगों ने वो यहाँ पे आएंगे, ठीक है। और इसके बाद में दोस्तों दूसरा ऑप्शन है कंटेंट, इस पर आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपकी जो वीडियो पोस्ट की होगी वो सारी वीडियो आपको यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। जो आप यहाँ पे निशान देख सकते हैं फिल्टर का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करोगे तो इसके बाद में आप देखते हैं यहाँ पे मोस्ट व्यू, यानी कि आपकी जो पॉपुलर वीडियो हो वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं इस तरह से अप्लाई करके, ठीक है। जो पॉपुलर वीडियो होगी वो ऊपर आएगी, जिसके जितने ज़्यादा व्यू हो गए वो ऊपर आ जाएगी, ठीक है। इसी तरह से दोस्तों आप फिल्टर के निशान पे क्लिक करके आप यहाँ पे देख सकते हैं कि काफ़ी सारे ऑप्शन दिए हुए हैं, जैसे पब्लिक, प्राइवेट, अनलिस्टेड, ड्राफ्ट, ठीक है। अगर इनमें से आप किसी पर एक पर क्लिक करके अप्लाई करोगे तो वही वीडियो आपके सामने आ जाएगी, ठीक है। और इसके नीचे ऑप्शन देख सकते हैं व्यू, यानी कि आप यहाँ पे लिख के निकाल सकते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ। मान लीजिए यहाँ पे आपने लिख दिया 500, जो पहला ऑप्शन है दोस्तों मोर देन, यानी कि जो 500 से ऊपर व्यू है वो यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है। देख सकते हैं आप यहाँ पे जिन वीडियो के व्यू 500 से ज़्यादा हो गए वो यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है। और इसी तरह से दोस्तों इसके नीचे लेस देन, यानी अब दोस्तों अगर अप्लाई करोगे तो 500 से नीचे व्यू हो गए जिन वीडियो के वो यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है। इसके नीचे आप ऑप्शन देख सकते हैं दोस्तों मेड फॉर किड्स, यानी कि जो बच्चों के लिए अगर आपने कोई वीडियो सेट की होगी तो वो निकाल सकते हैं, ठीक है। यूट्यूब पर ये नियम है दोस्तों कि अगर आप बच्चों के लिए वीडियो बनाते हैं ना तो उसको सेट करना पड़ता है कि आपने ये बच्चों के लिए वीडियो बनाई है, ठीक है। तो दोस्तों आपने जो भी यूट्यूब पर वीडियो अपलोड की होगी वो यहाँ पे दिखाई देगी, ठीक है। शॉर्ट यहाँ पे दिखाई देगी, लाइव यहाँ पे दिखाई देगी और प्ले लिस्ट अगर बनाई होगी आपने वो यहाँ पे दिखाई देगी। अगर इन वीडियो को दोस्तों एडिट करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। जिस वीडियो को एडिट करना है आपने उस पर आपने क्लिक करना है। अब दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं पहला ऑप्शन है एडिट का, ठीक है, यानी कि इसको एडिट करना चाहते हैं तो एडिट कर सकते हैं। दूसरा ऑप्शन शेयर का, अगर किसी के पास में आपने शेयर करनी है तो यहाँ से शेयर कर सकते हैं। अगर आपने खुद ये वीडियो देखनी है तो तीसरा ऑप्शन पे क्लिक करके इस यूट्यूब वाले ऑप्शन पे तो आप इस वीडियो को प्ले करके देख सकते हैं, ठीक है।
और इसके नीचे आप देख सकते हैं दोस्तों, और जैसे आपने डैशबोर्ड पे चेक किया था दोस्तों, यहाँ पर भी ऐसे ही डिटेल आप चेक कर सकते हैं वीडियो की। अब दोस्तों अगर आप एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो दोस्तों यहाँ पे अपनी वीडियो का अगर आप टाइटल बदलना चाहते हैं तो वो बदल सकते हैं। डिस्क्रिप्शन लिखना चाहते हैं यहाँ पर तो वो डिस्क्रिप्शन आप लिख सकते हैं, कुछ चेंजिंग करना चाहते हैं तो ठीक है। इस तीर के निशान पे क्लिक करके आपने बैक हो जाना है। दोस्तों जब आप YouTube पे वीडियो अपलोड करते हैं ना, तब ये सारे ऑप्शन नहीं आते हैं जो यहाँ पे दिए हुए हैं, ठीक है। तो इसलिए दोस्तों आप अनलिस्टेड में वीडियो को अपलोड करके और फिर YT Studio को ओपन करके यहाँ पे आप अपनी वीडियो को पूरा एडिट करना चाहिए, ठीक है। अब दोस्तों टाइटल डिस्क्रिप्शन के बाद में आप यहाँ पे देख सकते हैं विजिबिलिटी, यानी कि आपकी वीडियो पब्लिक है, तो इस पर अगर आप क्लिक करोगे तो यहाँ से आप अनलिस्टेड भी कर सकते हैं, प्राइवेट भी कर सकते हैं और यहाँ से आप शेड्यूल कर सकते हैं। मान लीजिए आपकी वीडियो अभी आपने अनलिस्टेड में अपलोड की हुई है, जैसे कि आज है पाँच अगस्त और चार बजकर उनतालीस मिनट हो चुकी है सुबह की, ठीक है। तो मान लीजिए आपने ये वीडियो कल इसी टाइम अपलोड करनी है तो, तो आपने इस पर क्लिक करना है और इसके बाद में यहाँ पे आप तारीख सेट कर सकते हैं कि किस तारीख को आपने पब्लिक करनी वीडियो, ठीक है। अभी तो दोस्तों ये वीडियो पब्लिक है, मैं वैसे आपको समझाने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे तारीख सेट करके ओके कर देना है। इसके बाद आप टाइम सेट कर सकते हैं, ठीक। और यहाँ से आप चेक कर सकते हैं एम करनी है पीएम करना है, ठीक है। सुबह करनी है शाम को करनी है, यहाँ पे क्लिक करके इसके बाद में ओके कर देना है। और यहाँ से फिर आपने इस तरह से सेव करोगे तो उसी टाइम पे वीडियो पोस्ट होगी आपकी, ठीक है। तो ये होता है शेड्यूल। और यहाँ पे ऑडियंस का ऑप्शन दोस्तों, यानी कि अगर आपने बच्चों के लिए वीडियो बनाई है तो यहाँ पे आपने येस पे क्लिक कर देना, अगर बच्चों के लिए नहीं बनाई है तो नो कर देना है, ठीक है। अगर किसी प्लेलिस्ट में ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप कर सकते हैं। और मोर ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आप अपनी वीडियो से संबंधित टैग लगा सकते हैं। यहाँ पर आप अपनी वीडियो की कैटेगरी सेट कर सकते हैं। कमेंट को ऑन या ऑफ करना चाहते हैं तो यहाँ से आप कर सकते हैं, चाहते तो यहाँ से आप कर सकते हैं। लाइक हाइड करने हैं तो इस टिक मार्क को आपने हटा देना है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आपको ये सारी सेटिंग करके ही वीडियो पोस्ट करनी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे तीर के निशान पे बैक होके और यहाँ से अगर आपने वीडियो एडिट किया है तो उसको सेव कर देना है। इस तरह से दोस्तों आप यहाँ पे किसी भी वीडियो का एडिट कर सकते हैं, शॉर्ट को भी, लाइव को भी, प्लेलिस्ट में जो वीडियो उनको भी, ठीक है। अब तीसरा ऑप्शन है दोस्तों analytics, इस पर आप क्लिक करोगे यहाँ पर दोस्तों आपके लास्ट के एक महीने के व्यू दिखाई देंगे। इसको आप अगर आप साइड में करोगे इस तरह से तो यहाँ पे आप वॉचिंग टाइम देख सकते हैं अपना, और यहाँ पे आपके कितने सब्सक्राइब मिले हैं वो चेक कर सकते हैं, ठीक है।
और इसके नीचे दोस्तों ऑप्शन है टॉप कंटेंट। लास्ट के अट्ठाईस दिन में जितने भी व्यू आए दोस्तों आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पे सात दिन के कर सकते हैं, नब्बे दिन के कर सकते हैं, एक साल के कर सकते हैं, किसी महीने साल लाइफ टाइम के सारे आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, ठीक है। इसके नीचे ऑप्शन है दोस्तों रियल टाइम, यानी कि आपकी वीडियो पे अब कितने व्यू आ रहे हैं वो यहाँ पे दिखाई देगा अड़तालीस घंटे के अंदर अंदर, ठीक है। इस पर अगर आप क्लिक करोगे तो दोस्तों आप यहाँ पे पंद्रह वीडियो के आप व्यू चेक कर सकते हैं, ठीक है। जो अच्छे व्यू आ रहे हैं उन वीडियो को यहाँ पे व्यू आपको दिखाएगा यूट्यूब। यहाँ पे आप पिछले साठ मिनट के चेक कर सकते हैं। इस पर क्लिक करोगे तो पिछले साठ मिनट में आपके कितने व्यू आए वो यहाँ पे दिखाई देंगे, ठीक है। और यहीं पर दोस्तों इससे अगला ऑप्शन है कंटेंट। यहाँ पे आप वीडियो के अलग कर सकते हैं, चेक शॉर्ट के अलग कर सकते हैं, पोस्ट अगर आपने कोई की है तो उसके अलग कर सकते हैं, जो फोटो आपने पोस्ट किया होगा यूट्यूब पे प्ले लिस्ट के अलग से कर सकते हैं, ठीक है। और नीचे दोस्तों इसी तरह से अट्ठाईस दिन की टॉप वीडियो देख सकते हैं। यहाँ पे आपके यूट्यूब सर्च करके लोग कितनी वीडियो देख रहे हैं, ब्राउज़र में कितनी देख रहे हैं, ठीक है, वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। इस तरह से क्या सर्च करके आपकी वीडियो देख रहे हैं, सब जानकारी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, ठीक है। और अगला ऑप्शन है दोस्तों ऑडियंस। इस पर आप क्लिक करोगे तो आपके ऑडियंस के बारे में पता चलेगा आपको। जो आपके व्यूअर है दोस्तों वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि रूटीन के व्यूअर कितने हैं और न्यू व्यूअर कितने हैं, ठीक है। जो आप बैंगनी कलर की लाइन देख रही है ये आपके रूटीन के व्यूअर है, ठीक है। जो आपको वीडियो को लगातार बार बार देखते रहते हैं, जो जो आपके चैनल के सब्सक्राइबर है, ठीक है। और जो नए व्यूअर है वो यहाँ पे दिखाई देंगे, ठीक है। इसके नीचे आप दोस्तों देख सकते हैं कि किस टाइम पे आपकी वीडियो ज़्यादा देखी जा रही है, ठीक है। जहाँ पर एक आधा कलर होगा उस टाइम पे ज़्यादा देखी जाती है, ठीक है। यहाँ पे आप उम्र चेक कर सकते हैं, जो आपकी वीडियो देखते हैं उनकी उम्र क्या है, तेरह से सत्रह के बीच में, अठारह से चौबीस, पच्चीस से चौंतीस, इस तरह से, ठीक है। इसके नीचे आप देख सकते हैं कि आपके मेल कितनी वीडियो देखते हैं, फीमेल कितनी देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कि आपके इंडिया में वीडियो कितनी देखी जाती है, अदर कंट्री में कितनी देखी जाती है। तो इस तरह से दोस्तों आप यहाँ पे देखते हैं काफ़ी सारे ऑप्शन है, सारी डिटेल आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में दोस्तों नीचे कमेंट का ऑप्शन, यहाँ पर दोस्तों आपकी वीडियो के कमेंट है जो वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। और यहाँ पे आप कट के निशान पे कट कर दोगे इसको तो यहाँ पर जिनका आपने रिप्लाई नहीं दिया है सिर्फ वो आएंगे, ठीक है। कमेंट के बाद में दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं आखिरी ऑप्शन अर्न, इस पर आप क्लिक करोगे तो कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। दोस्तों आप जानते हो कि चैनल को मोनोटाइज करने के लिए एक हज़ार सब्सक्राइब होने चाहिए, चार हज़ार घंटे का आपका वॉचिंग टाइम होना चाहिए, या फिर आपके जो शॉर्ट व्यू है वो नब्बे दिन में दस मिलियन होने चाहिए, ठीक है। वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि आपके कितने सब्सक्राइब हो चुके हैं, कितने आपका वॉचिंग टाइम हो चुका है, कितने शॉर्ट व्यू हो चुके हैं, ठीक है। ये जब लाइन पूरी हो जाएगी तब आप चैनल को मोनोटाइज कर सकते हैं, ठीक है।
इसके बारे में दोस्तों मैंने is video में भी बताया था, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं, डिटेल में बताया हुआ है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप यहाँ पे YT Studio का यूज करके अपने चैनल के बारे में काफ़ी कुछ जानकारी यहाँ पे काफ़ी कुछ जानकारी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।